आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं बजाज कंपनी की तरफ से पाँच लाख रुपए का लोन हम कैसे ले सकते हैं और उस पर कितना इंटरेस्ट लगेगा, कितना प्रोसेसिंग चार्ज लगेगा और कितनी ईएमआई हमें मंथली पे करनी होगी और उस पैसे को हम डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ए टू जेड सारी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। तो गाइस देखिए, अगर हमने बजाज फिनसर्व का ईएमआई कार्ड अगर हमने बनवा रखा है और अगर कोई भी प्रोडक्ट उससे हमने ईएमआई पर परचेस करा है और उसकी ईएमआई अगर हम time to time due date पर पे करते रहते हैं तो बजाज कंपनी हमें पर्सनल लोन के इस तरीके के ऑफर प्रोवाइड करती है। जिस तरीके से आप मेरी मोबाइल स्क्रीन में देख सकते हो, मुझे बजाज की तरफ से पर्सनल लोन का एक ऑफर मिला है जिसमें लिखा हुआ है available personal loan offer as on today. तो यहाँ पर पाँच लाख रुपए का यहाँ पर अमाउंट लिखा हुआ है। तो बजाज कंपनी मुझे पाँच लाख रुपए का लोन प्रोवाइड कर रही है। और नीचे की साइड लिखा हुआ है गेट क्विक डिसबर्सल, तो इसका मतलब होता है तुरंत जो हमारा लोन का पैसा है वो डायरेक्टली हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो गाइस देखिए, इस तरीके का ये मैसेज मुझे एक महीने से लगातार मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर मुझे मिल रहा है। तो बजाज कंपनी मुझे ये लोन प्रोवाइड कर रही है। और गाइस इस एसएमएस में हमें एक लिंक दिया गया है, इस लिंक पर क्लिक करके हम इस लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम सिंपल से इस तरीके से इस लिंक पर हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद ये जो लिंक है ये हमारे क्रोम ब्राउजर में ओपन हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पर आप ऊपर की साइड देख सकते हो, चार स्टेप हमें यहाँ पर पूरे करने पड़ेंगे। पहले हमें अपनी कुछ बेसिक डिटेल को फिल करना होगा, लोन का ऑफर फिर हमें मिल जाएगा, वेरिफिकेशन हमें करनी होगी और हमारा लोन का पैसा हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो डिटेल में हमें यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोफेशन, तो अगर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमें कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अगर हम जॉब करते हैं तो हम सैलरीड करेंगे, अगर हमारा खुद का बिजनेस है तो हम बिजनेस ओनर करेंगे, डॉक्टर हैं तो डॉक्टर, या फिर C A C S C W हैं तो हम लास्ट वाले पर क्लिक करेंगे। तो हम सैलरीड है, हम जॉब करते हैं, तो चलिए सैलरीड एम्प्लॉय पर हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। अब गाइज यहाँ पर Bajaj Finserv E M I card का जो भी हमारा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो हमें यहाँ पर एंटर कर देना है। उसी के साथ साथ पैन कार्ड पर जो भी हमारी डेट ऑफ बर्थ मेंशन है उस डेट ऑफ बर्थ को हमें फिल कर देना है। पैन कार्ड होल्डर का नाम, फुल नेम और जहां पर हम रहते हैं उस एरिया का पिन कोड। तो चलिए सब डिटेल को हम फिल कर लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर हमने अपनी डिटेल्स को फिल कर दिया। उसके बाद नीचे की साइड लिखा हुआ है चेक your offer, यहाँ पर हमें सिंपल से क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड आएगा। तो गाइज ओटीपी हमारा आ चुका है, ओटीपी को हम इस जगह पर फिल कर देते हैं। तो गाइज ओटीपी को एंटर करने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है रिक्वायर्ड लोन अमाउंट। तो गाइज यहाँ पर हमें बताना होगा बजाज को कि हमें कितने लोन की ज़रूरत है, उसी हिसाब से ये हमारा ऑफर फाइंड कर देगा। तो चलिए मैं यहाँ पर पाँच लाख रुपए का अमाउंट एंटर कर लेता हूँ। आपको जितने की भी ज़रूरत हो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हो। उसके बाद पैन कार्ड नंबर, तो अब हमें अपने पैन कार्ड के नंबर को एंटर कर देना है। उसी के साथ साथ हमारा पैन कार्ड होल्डर का तो नाम यहाँ पर आ ही चुका है जो हमने अभी एंटर करा था। मैरिटल स्टेटस, मैरिड या फिर सिंगल, तो हमने यहाँ पर क्लिक कर लिया है। हमारे एरिया का पिन कोड और यहाँ पर कैटेगरी हमें देनी होगी, हम जॉब कहाँ करते हैं, पब्लिक, प्राइवेट या फिर गवर्नमेंट। तो हम यहाँ पर पब्लिक यहाँ पर इस तरीके से कर देते हैं और अब यहाँ पर हम अपने पैन कार्ड के नंबर को एंटर कर देते हैं। तो गाइज यहाँ पर हमने पैन कार्ड के नंबर को एंटर कर दिया और यहाँ पर लिखा हुआ है एम्प्लॉयर कंपनी नेम। तो अब यहाँ पर हमें कंपनी का नेम देना होगा, तो हमने यहाँ पर कर दिया है गूगल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। और यहाँ पर ये पूछ रहा है कि हमारी मंथली सैलरी कितनी है, मतलब हमारे बैंक अकाउंट में हर महीने कितनी सैलरी आती है। तो गाइज यहाँ पर हमने मंथली सैलरी एंटर कर दी है। उसके बाद यहाँ से हमें सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद इस तरीके से ये लोड लेगा और ये ऑफर फाइंड कर रहा है कि हमें कितना लोन मिलना चाहिए बजाज कंपनी की तरफ से। तो गाइस देखिए बजाज कंपनी ने सक्सेसफुली हमारा जो लोन का ऑफर है उसको डिटेक्ट कर लिया है, फाइंड कर लिया है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस ऊपर की साइड लिखा हुआ है और नीचे की साइड लिखा हुआ है you have been approve for a maximum loan offer ग्यारह लाख बीस हज़ार रुपये subject to the maximum tenure बहत्तर मंथ। तो गाइस देखिए ग्यारह लाख बीस हज़ार रुपये तक का हमें यहाँ पर मैक्सिमम लोन मिल जाएगा और यहाँ पर मैक्सिमम टेन्योर हम बहत्तर महीने तक का बनवा सकते हैं। लेकिन हमने पाँच लाख रुपए का लोन अमाउंट एंटर करा था, तो पाँच लाख के हिसाब से यहाँ पर डिटेल नीचे की साइड आ चुकी है, लोन की डिटेल हमें देखने को मिल जाएगी। और ये बजाज फाइनेंस की तरफ से हमें फ्लेक्सी लोन मिल रहा है। तो गाइज यहाँ पर मैक्स एलिजिबिलिटी ग्यारह लाख बीस हजार रुपए लिखी हुई है। तो अगर पाँच लाख को हटाकर अगर हम ज्यादा अमाउंट लेना चाहें, दस लाख लेना चाहें तो वो भी हम कर सकते हैं, या ग्यारह लाख बीस हजार लेना चाहें तो वो भी हम कर सकते हैं। और गाइज देखिए अगर हम यहाँ पर ऊपर की साइड स्क्रॉल करते हैं तो हमारे प्राइस की डिटेल नीचे की साइड शो हो रही है। तो गाइज यहाँ पर E M I, interest, tenure, fees वगैरह और नीचे की साइड हमारे लोन की डिटेल शो हो रही है। तो पाँच लाख रुपए का हम यहाँ पर लोन ले रहे हैं, जिसमें प्रोसेसिंग फीस लग रही है ग्यारह हज़ार तीन सौ इक्यावन रुपए की, कन्वीनियंस फीस लग रही है चार हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपए की, स्टैम्प ड्यूटी चार्ज लग रहा है पचास रुपए का और एनुअल मेंटेनेंस चार्ज लग रहा है पंद्रह सौ इक्कीस रुपए का। ये सब चार्ज, प्रोसेसिंग फीस वगैरह मिलाकर ये जो फीस है ये टोटल बनती है सत्रह हज़ार चार सौ इक्कीस रुपए। तो गाइज यहाँ पर हम कैलकुलेटर में आ चुके हैं। अब यहाँ पर हम पाँच लाख रुपए को एंटर कर देते हैं और इसमें से हम माइनस कर देते हैं सत्रह हज़ार चार सौ इक्कीस रुपए। तो गाइज देखिए यहाँ पर हमारे बैंक अकाउंट में आएंगे चार लाख बयासी हजार पाँच सौ उनासी रुपए। और गाइज देखिए पाँच लाख रुपए के अमाउंट पर जो एनुअल इंटरेस्ट है वो यहाँ पर लग रहा है पंद्रह पॉइंट नौ परसेंट का। तो गाइज देखिए यहाँ पर कैलकुलेटर में मैं फिर से आ चुका हूँ और पाँच लाख रुपए पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि कितना इंटरेस्ट लगेगा। तो हम यहाँ पर पंद्रह पॉइंट नौ परसेंट के हिसाब से देख लेते हैं। तो यहाँ पर पाँच लाख रुपए पर एक साल में जो इंटरेस्ट लगेगा वो लगेगा उनासी हज़ार पाँच सौ रुपये। और गाइज जो टेन्योर होगा वो बहत्तर मंथ का होगा, मतलब बहत्तर महीने की हमारी ई एम आई होगी। बहत्तर महीने छः साल होते हैं तो इसको हम मल्टीप्लाई बाई छः कर देते हैं। तो छः साल में जो इंटरेस्ट है वो लगेगा टोटल चार लाख सतहत्तर हज़ार रुपये। ये सिर्फ इंटरेस्ट इंटरेस्ट का मैं आपको बता रहा हूँ जो कि छः साल में लगेगा हमारे पाँच लाख रुपए के अमाउंट पर। अब गाइज ये चार लाख सतहत्तर हज़ार रुपये के अमाउंट में पाँच लाख हम यहाँ पर प्लस कर देते हैं क्योंकि पाँच लाख रुपए का हम लोन ले रहे हैं, तो टोटल अमाउंट यहाँ पर बन रहा है नौ लाख सतहत्तर हज़ार रुपए। अब ये इक्वल हो चुका है। अब गाइस इसको हम डिवाइड कर देते हैं सेवेंटी टू ई एम आई से। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारी मंथ की हमारी जो ई एम आई निकल कर आ रही है वो निकल कर आ रही है तेरह हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये। तो गाइस देखिए तेरह हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये हमें बहत्तर महीने तक देने होंगे, तो नौ लाख सतहत्तर हज़ार चालीस रुपये हमारे पास से चले जाएंगे। तो गाइस देखिए बजाज कंपनी छह साल में ही अपने दिए हुए लोन के पैसे को डबल कर रही है, तो ऐसा लोन हमें नहीं चाहिए क्योंकि गाइस इसमें प्रोसेसिंग चार्ज, कन्वीनियंस चार्ज और इंटरेस्ट काफी ज्यादा है, इसलिए हम इस लोन को नहीं लेंगे। तो गाइस देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये जो पेज है, ये जो डिसबर्सल अमाउंट है और ये जो ईएमआई का अमाउंट है, ये इस पेज में गलत बता रहा है, एग्जैक्ट नहीं बता रहा है। अभी जब मैं इसको अप्लाई कर रहा था तो बजाज कस्टमर केयर की तरफ से मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर कॉल आई थी कि आप पाँच लाख रुपए लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो मैंने हाँ कहा, तो उन्होंने मुझे एग्जैक्ट वैल्यू लोन की बता दी, कितना इंटरेस्ट लगेगा, कितना ईएमआई बनेगी मंथली। और गाइस जो भी हमारी सैलरी हमारे बैंक अकाउंट में आती है उसकी तीन महीने की उन्होंने लेटेस्ट स्टेटमेंट भी मांगी थी। उसके बाद वो हमें एग्जैक्ट वैल्यू बता देंगे। जो लोन डिटेल मैंने आपको इस वीडियो में बताई है वही कस्टमर केयर भी हमें बता रहे हैं। तो गाइस देखिए फिलहाल तो मैं इस लोन को नहीं ले रहा हूं क्योंकि मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, अगर आप लेना चाहते हैं तो आप सिंपल से गेट it now कर सकते हैं। उसके बाद तीसरे स्टेप में आपको वेरिफिकेशन करनी होगी पैन कार्ड, आधार कार्ड की। वेरीफाई करने के बाद आपको अपने बैंक अकाउंट की डिटेल्स को फिल करना होगा, आपका अकाउंट नंबर, अकाउंट होल्डर का नाम, आईएफएससी कोड वगैरह। उसके बाद जो भी हमारा लोन का डिसबर्सल अमाउंट है वो डायरेक्टली हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। ये फीस कटने के बाद जितने का भी हम लोन लेंगे, जितनी भी फीस यहाँ पर लिखी हुई होगी वो फीस कट के हमारे बैंक अकाउंट में आ जाएगी और जो भी हम ईएमआई कैलकुलेट करेंगे उस ईएमआई को हमें मंथली पे करना होगा। तो गाइस देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आपकी अच्छी खासी सैलरी आपके बैंक अकाउंट में आती है या फिर अगर आपका खुद का कोई बिजनेस है तो बैंक से आप एक लिमिट सेट करवा सकते हैं, लिमिट बनवा सकते हैं एक लाख रुपए से लेकर पचास लाख रुपए तक की। उस लिमिट के बैलेंस पर सिर्फ सात से आठ परसेंट तक का एनुअल इंटरेस्ट लगता है और कोई भी प्रोसेसिंग चार्ज या कन्वीनियंस चार्ज नहीं होता है। इससे गाइस आप भारी इंटरेस्ट या फिर प्रोसेसिंग चार्ज से आप बच सकते हैं। तो गाइस देखिए अगर हम बजाज कंपनी की तरफ से लोन लेते हैं तो एक लाख रुपए पर एक साल में सोलह हजार रुपए लगेंगे और अगर हम बैंक से लिमिट सेट करवाते हैं तो एक लाख रुपए पर सिर्फ सात से आठ हजार रुपए तक लगेंगे। मतलब बजाज कंपनी डबल इंटरेस्ट ले रही है। बैंक से लिमिट सेट करवाने पर हमारे आधे का फायदा है। और गाइस देखिए बैंक से हम जो लिमिट सेट करवाते हैं उस बैंक से हम जितना भी पैसा निकालेंगे सिर्फ उस पर ही इंटरेस्ट लगेगा और बाकी का जो बैलेंस पड़ा रहेगा उस पर कोई भी किसी तरह का इंटरेस्ट नहीं लगेगा। तो बस गाइस यही थी आज की वीडियो। इसी तरीके से आप भी बड़ी आसानी से अगर आप बजाज कंपनी की तरफ से पाँच लाख रुपए तक का लोन लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर आप जरूर क्लिक कर लेना। Thank you.